नमस्कार। तो आज रावण के जन्म के कथा को समझने का प्रयास करेंगे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, रावण रामायण के एक पात्र थे और रामायण में उनकी अहम भूमिका रही है। वे राक्षस योनि से थे। रामायण में ऐसा वर्णन मिलता है कि वे राक्षस योनि में उनका जन्म हुआ था, परंतु वे एक ब्राह्मण थे और ऐसा माना जाता है कि वो बहुत ही विद्वान थे और एक विद्वान ब्राह्मण थे। तो इतना विद्या प्राप्त था कि बड़े बड़े लोग उनके समक्ष नतमस्तक होते थे। तो रावण के पूर्व जन्म की कथा को आज समझेंगे कि सचमुच में रावण पूर्व जन्म में कोई अधर्मी थे या एक सेवक व्यक्ति थे। तो आइए रावण के पूर्व जन्म के कथा को समझने का प्रयास करते हैं। पूर्व जन्म में रावण का नाम प्रताप भानु था और ये कैकई देश के राजा थे। इनके एक भाई जिनका नाम अरिमर्दन था और इनका एक मंत्री धर्मरुचि, तीनों मिलकर के कैकई देश को चला रहे थे। और प्रताप भानु के राज्य में धर्म अपने चरम सीमा पर था। वहां पर कोई भी व्यक्ति मिथ्या नहीं बोलता था, सभी धर्म का पालन करते थे और सभी अपने राजा प्रताप भानु को बड़ी ही प्रेम करते थे और उनकी बातों को, उनकी आज्ञा को मानते थे। और इसी प्रकार से कैकई देश का राजकाज निरंतर चलता जा रहा था। कैकई देश के पड़ोसी देश में सोमदत्त नामक एक राजा रहता था जो प्रताप भानु से बड़ी ही ईर्ष्या करता था और निरंतर उनको नीचा दिखाने का और उन्हें युद्ध में परास्त करने का स्वप्न देखता था। एक दिन उसने योजना बनाई कि प्रताप भानु को उनके राज्य से निष्कासित कर दिया जाए और उनको किसी भी प्रकार से साम दाम दंड भेद अपनाकर उनके राज्य से उन्हें हटाकर वह राज अपना लिया जाए। इसी षड्यंत्र में वह वर्षों से लगा हुआ था। एक दिन प्रताप भानु के राज्य में एक उदंडी शुकर आकर के उदंड मचाने लगा। यह सूचना जब प्रताप भानु तक पहुंची तो वे अपने सैनिकों को लेकर के उस सूकर के पीछे जाने लगे। वह सूकर राज्य में बड़ा ही आतंक मचा चुका था। पीछा करते करते प्रताप भानु जंगल की ओर चले गए और अपने सैनिकों से बिछुड़ गए। इसी बीच वह भूख से प्यास से व्याकुल हो गए और तभी उन्हें एक कुटिया दिखाई दी। जैसे ही वह कुटिया के पास पहुंचे तो उसमें से एक साधु निकला और वह कहने लगा, हे राजन, मैंने आपकी बड़ी ही प्रशंसा सुनी है। आप अपने राज्य को बड़ी ही कुशलता से, बड़ी ही सरलता से चला रहे हैं। आपकी प्रजा बड़ी ही सुखी है। प्रताप भानु ने उस साधु से पूछा कि हे मुनिवर, मैं अपने राज्य को और भी अच्छे प्रकार से चलाने के लिए क्या कार्य कर सकता हूँ? तब उस साधु ने सुझाव दिया कि तुम अपने घर पर ब्राह्मणों को बुला करके उन्हें भोजन कराओ और भोजन कराने से ब्राह्मणों का आशीर्वाद तुम्हारे राज्य को मिलेगा और तुम्हारा राज और वैभव प्राप्त करेगा और कीर्ति को प्राप्त करेगा और निरंतर आगे की ओर बढ़ता चला जाएगा और तुम एक सफल राजा सिद्ध हो सकोगे। यह सुझाव मानकर प्रताप भानु ने यह तय किया कि वे अपने राज्य में ब्राह्मणों को भोज पर अवश्य बुलाएंगे और भोजन अवश्य करवाएंगे। जैसे ही प्रताप भानु वहां से चले गए तभी वह शूकर आकर के साधु के पास खड़ा हो गया। साधु शूकर को देखकर हैरान रह गया। तभी शूकर एक राक्षस के वेश में आ गया। साधु वेशधारी व्यक्ति बोला कि तुमने बहुत अच्छा अभिनय किया है। यह शूकर कोई और नहीं, कालकेतु नामक एक राक्षस था जिसके उदंडी पुत्रों को प्रताप भानु ने अपने राज्य में उदंडता करने के लिए मार दिया था। तब से यह राक्षस प्रताप भानु से ईर्ष्या करता था। और दूसरी ओर जो साधु वेशधारी व्यक्ति था वह कोई और नहीं, सोमदत्त ही था, जिसने षड्यंत्र के माध्यम से प्रताप भानु को इस कुचक्र में फंसा लिया था, अपने चक्रव्यूह में फंसा लिया था। अब ये दोनों आगे की योजना बना करके अपने अपने राह को चल दिए। अब वह समय आ चुका था जब प्रताप भानु ने यह तय किया कि वे अपने राज्य में ब्राह्मणों को भोजन कराएंगे। नियत दिन के अनुसार ब्राह्मणों को भोज पर बुलाया गया और उनके समक्ष भोजन परोस दिया गया। तभी आकाशवाणी हुई, ब्राह्मणों इस भोजन में मांस मिला हुआ है। यह सुनकर ब्राह्मण क्रोध से आग बबूला हो गए और वे प्रताप भानु को श्राप देते हुए बोले कि जिस प्रकार से तूने हमें यह मांस परोसा है, उसी प्रकार से अगले जन्म में तू राक्षस योनि को प्राप्त होगा और तुझे अनेक यातनाएं सहनी होगी, अनेक कष्ट भोगना होगा। इधर प्रताप भानु व्याकुल हो चुके थे और उन्हें समझ में नहीं आ रहा था कि वो क्या करें। उधर सोमदत्त नामक जो राजा था उसने प्रताप भानु के राज्य पर आक्रमण कर दिया और उन्हें युद्ध में परास्त कर दिया। परास्त करके उनका वध कर दिया और साथ ही उनके मंत्री और उनके भाई को भी उसने परास्त करके सभी को मार दिया। आपके मन में यह प्रश्न उठ रहा होगा कि आखिर भोजन में यह मांस आया कहाँ से? तो यह मांस कालकेतु नामक जो राक्षस था उसी ने आकर के मिला दिया था। वह भोजन से पूर्व रसोईया का वेश बना करके प्रताप भानु के रसोई में चला गया था और उसने ब्राह्मणों के भोजन में मांस मिला दिया था। कालकेतु ने छल से यह कार्य कर दिया था, जिसके कारण प्रताप भानु को यह श्राप मिल गया। अगले जन्म में यही प्रताप भानु रावण के रूप में आए और उनका मंत्री धर्मरुचि इस जन्म में विभीषण के रूप में आए और उनका भाई जो कुंभकर्ण बन के आया। तो यह था रावण के पूर्व जन्म की कथा। आशा करता हूँ आपको रावण के पूर्व जन्म की कथा सुनकर अत्यंत आनंद आया होगा। और पूर्व जन्म में रावण कोई अधर्मी व्यक्ति नहीं थे, वह एक धर्मात्मा थे और छोटे से चूक के कारण उन्हें इतना बड़ा दंड भोगना पड़ा। हमें इस कथा से यही सीख मिलती है कि हमें धर्म और समाज को साथ लेकर के हमें स्वयं भी धर्म के पथ पर चलते हुए छोटी से छोटी भूल भी नहीं करनी चाहिए, नहीं तो इसका परिणाम बहुत बड़ा हो सकता है और हमारा वर्तमान जन्म ही नहीं अपितु आने वाला जन्म भी इसके कारण बिगड़ सकता है। और हमें ऐसा प्रयास करना चाहिए सेवा के माध्यम से, भजन के माध्यम से, कि हमें इसी जन्म में मोक्ष की प्राप्ति हो जाए, हमें जन्म पर जन्म न लेना पड़े। रावण के पूर्व जन्म की कथा को सुनकर हमें यही सीख मिली है कि हमें सदैव धर्म के पथ पर चलना चाहिए। हम मिलते हैं अतिशीघ्र आप सभी से, तब तक आप भजन करते रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, इस वीडियो को शेयर भी कीजिए कि अधिक से अधिक लोग हमसे जुड़ सकें और धर्म के ओर अग्रसर हो सकें। हम मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।